अग्षाइब तो आज की विडियों में बात करने वाले हैं एक स्पेशल आइटम के बारे में और बहुत ज़्यदा पॉपिलर नहीं है बट अगर आप इसके बैनिफिट्स के बात करोगे तो यह बैनिफिट्स के बहुत ज़ादा बोलते हैं तो आपने बहुत तरीके की टीस पी होंगी ब्लैक टी ग्रीन टी और आज मैं बताने वाला हूं वह है ब्लू टी के बारे में तो ब्रूश ब्रैंड की है यह ब्लू टी और डिलेस में समझाऊंगा और इसके बैनिफिट्स बना बैनिफिट्स भी आपको बताने वाला हूं औ तो बटरफ्लाई पीफलार से यह बनता है और इंडिया में बहुत सारे नाम से इसको जा जाता है यह शंक पुष्पी नीलकंट प्राजीता हो गया तो इंडिया में भी काफी पॉपिलर होता जाया रहा है और इसके हेल्थ बेन्फिट्स के बात करेंगे तो यार इतने सारे ह तो आपको बताय तो उसमें ही लिखे हों है तो नर्शिस हेर इंड स्किन तो आपकी स्किन और एक लेच्छा आपको फैट लॉस्ट करता है अपकी मेटाबल्स पर गड़ता होगा तो आपकी बॉड़ी ज्यादा कैली सब्सक्राइगी तो यह सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बेन फिट है रिडिउस स्ट्रेस और लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आजकर इसी की आ रही है तो इंप्रूव डायेशन आपका डेशन इंप्रूव करेगा यह सब्सक्राइब करने वाला तो सबसे अच्छी बात इसकी यह है कि यह कैफीन फिल नहीं बिलने वाले इस से और यह काफी अच्छी बात है आपको इतनी सारे बेन फिट्स मिलेंगे और थे सेम ताम आपको कैफीन नहीं मिलेगा तो यह काफी अच्छा लगा मेरे को इसका और बेनिफिट्स इसके लिखे हुआ है इंप्रोव आइसाइट इन्हेंस कोगनेटिव फॉंक्शन एंटियुक्षिंट एंटियुक्रा मेलिटरी बूस्ट मेडवाजन मतलग कि आपका फैट लौस पैकिंग की बात करें तो यहां पर आपको सस्ता मिल जाएगा बदक्री मर्प बहुत जाला नहीं है और इसकी ब्रेफिट्स को देखते हुए तो बहुत ज्यादा और यहीं सेम बेनिफिट्स ग्रीन टी में भी हैं बहुत ज्यादा फरद नहीं है बट कुछ नहां तो आज कुछ लेमन बगएरा यूज करके मैं बनाने बाला हूं शुगर फी डाल देंगी तो आप स्टीविया यूज करना बट अब इस्टीविया बिने मिल नहीं है तो थोड़ा सा टेस्ट तक है तो चलो दिखाता हूं मैं इसकी रेसिपी तो भाइव अब हम लोग करने जा रहे हैं प्रिपेर ब्लूटी तो पानी हम लोग ये टू हंड़ेड में डाल रहे हैं कि तू हंड़ेड में पानी डाल दिया है और तो इसकी पत्ते देखनों कुछ ऐसे होता है कि ट्राइए कि हुए तो यह हम लोग चार लीज डालेंगे चार पत्ते डालने वालें फ्लावर आइमें तो चार फूल डालेंगे हम लोग पांच डाल दोगा कि प्लोज़ी देखनों कि अगा तो एक निम्बू काट लेंगे हम लोग पूरा डाल लेंगे है कि शुगर पी डालने जा रहा हूं मैं तो अब यह पूरी तरीके से बन गया है इसको करते हैं अब हम पांच तो भाईयों अभी देख लो यह कैसा लग रहा है और अभी इसको मैं इसमें डालूंगा तो अभी इसको हम लोग डालेंगे इसके अंदर तो यह कलर देख लो यह डेड़ से अमल ही रह गया है और सब कलर बड़ा मस्त है तो अब हम लास्ट काम्स में करने वाले हैं इसमें हम लोग अड़ करेंगे लेमन तो हाफ लेमन इना फैर तो यहार्स को हम लोग छोटे गलास में डालेते हैं बड़ा सारा गलास तो अभी हम लोग इसको करेंगे टीस्ट और देखेंगे कि कैसे हैं तो फाइनली मैंने एक बहुत बच्छी रेस्पी बना दी और इसका जो टेस्ट है वह सुपब है यो लास ताम मैं पी था उसमे कोगी टेस्ट नहीं था इसलिए कि जब इसलिए पिलाया था तो जिनों को रिविव करनी के लिए तिया थो शायद उनुनों में कुछ इसमें थोड़ीस चीज़े आड़ करके इतना अच्छा फ्लेवर आ रहा है तो हाँ आप इंजॉई कर सकते हो बहुत यह बस यह शुगर प्रिया इसको आड़ करना स्टीविया ले लो वह जादा बटर है तो बहुत मुस्त टेस्ट है आप जरूर आड़ कर सकते हो इसको बहुत सारे बैंफिट है तो आई होब यह वीडियो आपको अच्छी लगी होग अच्छी लगी तो यार नाइक जरू कर देना और पहुत जल्दी में लगें वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबार है